सी, छह पेपर आपके क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में हो रहे हैं, आपसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और आपको आंसर्स लिखने को कह रहे हैं, चार जीएस के और दो ऑप्शनल के। तो यूपीएससी ये क्यों करवा रहा है जिसके अंदर आपसे अलग से एसे पूछा जा रहा है? फर्क क्या है दोनों के अंदर? देखो, एसे इज वीडीपी, मैं लिखवा दूंगा, जस्ट पे अटेंशन, विजन और व्यू पॉइंट, ध्यान से समझो, मैं लिखवा दूंगा, समझेंगे। सी लाइक एक मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, uh, इसके अंदर एक लेट्स से आपको एसे आता है, less people prefer to travel on road less travel by, वो है ना रोड नॉट टेकन वाला, तो less people prefer to travel on roads less travel by. अब आराम से मेरे को बताओ आपको क्या लगता है इसमें क्या, और हजार वर्ड्स में क्या लिखने की कोशिश करेंगे, क्या समझाएंगे इसमें हजार वर्ड्स की। सोचो, दो मिनट दिए फिर पूछता हूँ। एक आप कह रहे हो कि आपके अकॉर्डिंग ये है कि आप इसका एक लिटरल मीनिंग ले रहे हो कि भाई जहां पर रोड ज्यादा होती हैं वहां पर सिविलाइजेशन ज्यादा होते हैं, लाइक आप एक इंफ्रास्ट्रक्चर वाला एंगल ले रहे हो।
नेशनल हॉबी बनता है एक तरह से कि जो कि इतने
हम्म हम्म How some individuals choose to rebel in aspect of terrorism, in aspect of revolution. ठीक है, एक सिक्योरिटी पॉइंट ले रहे हैं, सिक्योरिटी पॉइंट ले रहे हैं। इसमें आप रेवोल्यूशंस वगैरह लिख सकते हो हिस्ट्री में जो हुई है ना, कैसे कुछ लोगों ने अलग हट के काम किया, बल्कि ये तो पॉजिटिव स्पिन भी दे सकते हो, खाली टेररिज्म नहीं, फ्रीडम स्ट्रगल कोट कर सकते हो, रेवोल्यूशंस कोट कर सकते हो। और स्टैंडिंग अप फॉर राइट, बहुत कम लोग होते हैं। सी, इसका मतलब क्या है कि बहुत कम लोग कुछ रास्ता चुनते हैं जो उन्हें टफ लगता है, तो इसके लिए विसल ब्लोइंग आप लिख सकते हो, एथिकल डायमेंशन लिख सकते हो, कुछ भी एक ये लिख सकते हो। एक लिटरल हो गया, एक सिक्योरिटी एंगल हो गया, एक स्टैंडिंग अप फॉर राइट, एक हो सकता है doing new things, experimenting, can I write about startups and all. अब देखो, मैंने आपको दस सेकंड दिए इसे सोचने के लिए, कुछ ने जल्दी आंसर दे दिया, कुछ ने लेट, कुछ अभी भी सोच रहे हैं, मतलब बोला नहीं होगा उन्होंने, पर आप देखिए कितने इंटरप्रिटेशंस निकला है। अब कौन सा सही है, ऐसे में क्या लिखना है, ऐसा तो है नहीं सब लिख दोगे और मार्क्स मिल जाएंगे। देखो, एसे इज अ व्यू पॉइंट। सबसे पहले आपको जो भी एसे दिया गया है आपको उसके रिलेटेड एक विजन, एक व्यू पॉइंट चूज करना है जो आपको यकीन है। लेट्स से आपको यकीन हो गया कि मैं इसे इंफ्रास्ट्रक्चर मोड में रखूंगी, किसी और को यकीन हो गया कि मैं उसे एक्सपेरिमेंट, रिसर्च एंड डेवलपमेंट और स्टार्टअप्स के तौर पे रखूंगी। आप अपना व्यू पॉइंट बताएं एसे के स्टार्टिंग में कि हम ये सोच रहे हैं इस लाइन से, कोई कोई भी सोच सकता है। Then you have to discuss it proper.
हर इसके एंगल्स बताने हैं, pros, cons, economic dimension, social dimension, वो हम देखेंगे कैसे आप लिखोगे। जो भी आपका व्यू पॉइंट है उसे डिटेल में डिस्कस करना है। And the most important point which is which makes it different to S, uh, answer writing is, essay और आंसर राइटिंग में क्या फर्क है। एसे के अंदर आपने जो भी लिखा है दस पेज में, दस पेज के बाद पढ़ने वाला कन्विंस होना चाहिए आपके व्यू पॉइंट से। You have to convince him properly. Now आपने ये व्यू पॉइंट दिया, जिसने एसे चेक किया वो इस व्यू पॉइंट को मानता है, डजंट मैटर। आपको अपने व्यू पॉइंट को साथ लेके दस पेजों में उसे अलग-अलग डायमेंशन से कन्विंस कर देना है कि जो आप बोल रहे हो वो, वो बिल्कुल सही है, पूरे मार्क्स मिलेंगे। मैक्सिमम गलतियां, आप स्टार्ट करते हो आंसर लिखना यहां से, दो पेज बाद याद आता है कि यार इसका मतलब तो ये भी हो सकता है, चलो ये भी लिख देते हैं, अरे इसका मतलब तो ये भी हो सकता है, एक ये भी लिख देते हैं, जीरो मार्क्स, वही बावन वाले मार्क्स। एसे के अंदर क्या है, देखो जब आप बड़े-बड़े पोस्ट पे पहुंचेंगे जहां आपको पॉलिसी बनानी होती है, मिनिस्टर्स आपसे क्वेश्चंस आए दिन पूछते रहते हैं कि ये करना है कि नहीं, ये करना है कि नहीं। एक टाइम में आपसे वो प्रेजेंटेशन मांगते हैं कि tell us we want to do something. वहां आपके पास एक घंटा होता है, वहां आपको एसे देना होता है कि वी वांट ये होना चाहिए, इसका एनालिसिस ये रहा, क्या फायदा होगा, क्या नुकसान, इस फील्ड में क्या होगा, उस फील्ड में क्या, और एंड में आप कन्विंस करते हो कि this is the right way to do it. Essay और क्वेश्चन आंसर में क्या फर्क है? क्वेश्चन में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, एग्जामिनर ने पूछा है, आपको वो सिर्फ जवाब दे रहे हो। यहां पर आप एक आर्टिकल लिख के सामने वाले को कन्विंस कर, सी ओपन एडिटोरियल पढ़ा होगा आपने हिंदू न्यूज़पेपर में, वो एसे होता है। और वो हिंदू न्यूज़पेपर वालों की गारंटी नहीं होती। हिंदू न्यूज़पेपर के एडिटोरियल कौन से हैं? साइड वाले, वो आंसर राइटिंग है जो न्यूट्रल होके बताता है प्रोज कॉन्स वे फॉरवर्ड। और वो जो सेंटर में ओपन एडिटोरियल होता है जिसके नीचे ऑथर का नाम लिखा होता है, कभी बीजेपी का भी ऑथर होता है, कभी कांग्रेस का भी होता है, लेफ्टिस्ट भी होता है, राइटिस्ट, वो हेडिंग दे देता है। जैसे आज आया ऑर्डिनेंस, वो जो दिल्ली वाला हुआ है, इट्स अ पावर ग्रैब, तो वो हो सकता है गवर्नमेंट के खिलाफ हो रहा हो, वो देगा दोनों व्यू पॉइंट्स, लेकिन वो एंड में आपको पूरे आर्टिकल पढ़ने के बाद कन्विंस कर जाएगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट गलत थी and it's a power grab. This is what essay is. आपको जो व्यू पॉइंट लगे बस उससे अड़े रहो। अगर आप भटके तो आप समझो एग्जामिनर तो बैठा ही है भटकने के। तो इसीलिए what is an essay is very important. It is a view point, your view point, where you discuss that viewpoint in detail and finally end up convincing the reader that whatever you have told in this one thousand words, it is worth, uh, mentioning. कि आपने जो भी दिया आपने उसे कन्विंस कर दिया उस चीज पे। हाँ जी।
बिल्कुल करेंगे। सी पर एग्जाम्पल देखो, आपने इस चीज को इंफ्रास्ट्रक्चर वे में पिक कर लिया। आप जब एसे लिखना शुरू करते हो, आप स्टार्ट करते हो एक कोट के बाद, और मतलब जो भी आप स्टार्ट करते हो वो हम देखेंगे, उसके बाद आप लिखोगे कि इस लाइन का ये मतलब हो सकता है कि बहुत सारे एरियाज हैं जहाँ रोड्स नहीं पहुँची हुई, जिस वजह से सिविलाइजेशन डेवलप नहीं है, जिस वजह से सिविलाइजेशन डेवलप नहीं। आपने स्टार्टिंग में अपना व्यू पॉइंट क्लियर कर दिया। अब आप इसकी डायमेंशंस बताओ कि इससे पॉलिटिकली क्या असर पड़ता है कि वो लोग गवर्नेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते, वहाँ पर, अ, पॉलिटिशियन ज्यादा नहीं पहुँच पाते तो इश्यूज निग्लेक्टेड रह जाते हैं, इकोनॉमिकली क्या फर्क पड़ता है, डेवलप नहीं हो पाते, सोशली क्या फर्क पड़ता है कि उन एरियाज के अंदर लॉज इतने इंपॉर्टेंट नहीं हो जाते जितना कल्चर हो जाता है, वहाँ आज भी पेट्रियार्की, कास्टिज्म, बहुत हैमलेट्स बने हुए हैं। आप अपने व्यू को तो डाइवर्सिफाइड डिटेल में करोगे, मैं बता रहा हूँ कैसे। पर लेट्स से आपने यही वाली चीज लिखी और दो पेज बाद लिख दिया कि अच्छा हाँ, इसका ये भी मतलब हो सकता है कि कुछ लोग, आ, नई नई चीजें करने की कोशिश करते हैं। आप अपने व्यू पॉइंट से हिल गए। You have to give dimensions but of your view point. See for example, आज का आप हिंदू न्यूज़पेपर उठाओ और बीच में लिखा हुआ है the Delhi ordinance is a power grab, और उसने पहले पैराग्राफ में लिखा है कि it's like centre government and state government आपस में लड़ रही हैं पावर के लिए। लिखते लिखते हेडिंग थी, uh, the Delhi ordinance is power grab, लिखते लिखते आप बीच में स्टार्ट हो जाओ कि ऑर्डिनेंस वैसे भी गलत होता है, इसके साथ और भी टूल्स हैं जो गलत होते हैं, आप भटक गए। When you have given one direction to your interpretation, you have to stick with it, give multiple dimensions and convince the person कि भाई रोड्स नहीं होती तो प्रॉब्लम हो जाती है। सी, वो शिप वाला क्वेश्चन है, कोई हो वो कहे कि मैं शिप, शिप, शिपिंग के ऊपर लिखूँगा, वो शिपिंग पे पूरा लिखता रहे और बाद में उसके अंदर माता है कि नहीं नहीं शिपिंग नहीं, इसके अंदर हमें कुछ और भी बताना चाहिए, वो नहीं चलेगा। आपको अपने व्यू पॉइंट से कन्विंस करना है सामने वाले को, और इसीलिए एसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। सी, डेढ़ घंटे में आपको एसे लिखना है, तीस मिनट आप पहले एसे चूज करते हो और उसका फ्लो चार्ट बनाते हो, जो मैं आगे बताऊँगा कैसे एसे लिखना है। पर एसे की डेफिनेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये, ये आपका व्यू पॉइंट होता है, एग्जामिनर का नहीं, और आपको ही कन्विंस करना है कि यू आर राइट। सी, एक तरह से आप समझ लो आप बीजेपी के या कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन हो और आप स्पीच देके सामने वाले को कन्विंस कर रहे हो कि वोट फॉर अस। बस चेंज इतना है कि आप में इतने एथिक्स हैं कि आप अपनी गलतियाँ भी गिनवाओगे। Are you getting this? पर इन दी एंड लाइक वो सुब्रमण्यम स्वामी है ना, जो बीजेपी के लीडर हैं, वो अब गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज भी करते हैं, पर है तो बीजेपी में ही, एंड में यही बोलते हैं बीजेपी को वोट करो। तो ये, ये, ये वो है। This is not no but no one is, देखो छह क्वेश्चंस में हमने आपको से ऑर्डर फॉलो करवा लिए। ये है कुछ नई चीज, डेवलपमेंट से जब नाइनटीन नाइंटीज़ के अंदर डेवलपमेंट वाला एस्पेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में एंटर हुआ तो हमें पता चला कि हमारे जितने आईएएस आईपीएस ऑफिसर हैं वो सिर्फ ऑर्डर फॉलो कर रहे हैं।
1980 के अंदर एडवाइस हो गया था कि एसे होना चाहिए और तब हमें एसे का रोल पता चला और इसीलिए आजकल फिलोसॉफिकल एसेज आ रहे हैं। तो हमें पता है आपके पास कंटेंट तो है ही, आप उस इंटरप्रिटेशन से अपने व्यू पॉइंट को कितना अच्छा से कन्विंस करते हो, for that is essay. Is this clear?